हेलो एवरीवन ये हमारा नया मॉडल है। इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट ऐड करने के लिए आपको फिंगर को टच करके रखना है। लीवर ऊपर आएगा, उसके बाद एक ग्रीन एलईडी ऑन होगा। आपको फिंगर हटाना है और जो फिंगर को लर्न करना है उसको पाँच बार टच करना है। One, two, three, four, five, और ये ग्रीन स्टेबल हो जाएगा। सो, उसका मीनिंग ये फिंगर ऐड हो गया। मैं मैं दूसरा फिंगर टच करूंगा पांच बार। सो ये दूसरा फिंगर भी ऐड हो चुका है। सो, ऐसे आप आपके मल्टीपल फिंगर ऐड कर सकते हो। अभी वो थोड़ी देर में ये एलईडी ऑफ हो जाएगा। उसके बाद आप चेक कीजिए, जो फिंगर आपने ऐड नहीं किए हैं उसमें आपको रेड इंडिकेशन आएगा और जो आपने दो फिंगर ऐड किए हैं उससे लॉक अनलॉक हो जाएगा। सो ये आपके दो फिंगर ऐसे ऐड हो चुके हैं। और अगर आपको इसको अगर रीसेट करना है तो आप ये ई की को इसके अंदर इंसर्ट कीजिए और किसी भी फिंगर से इसको आपको कंटिन्यूस टच करके रखना है। ये रेड इंडिकेशन ब्लिंक होगा, उसका मीनिंग आपका ये रीसेट प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। इसको निकाल लीजिए और अब आपका कोई भी फिंगर टच कीजिए, आपका लॉक ओपन हो जाएगा। सो ये आपका रीसेट हो चुका है। सो ये रीसेट के प्रोसेस के बाद आपको अगर नया फिंगर ऐड करना है तो आप फिर से किसी भी फिंगर से इसको टच करके रखिए। ग्रीन एलईडी ऑन होगा। उसके बाद आपको जो भी फिंगर लर्न करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। सो ये आपका फिंगर लर्न हो चुका है। अगर मैं एक और फिंगर लर्न करना चाहूँ तो उसको भी पांच बार टच करना है। ये ग्रीन स्टेबल हो चुका है। सो ये दो फिंगर मेरे ऐड हो चुके हैं। जैसे ही एलईडी ऑफ होगा आप उसको चेक कर सकते हैं। अभी जैसे मेरे और फिंगर नहीं चलेंगे, सिर्फ ये दो फिंगर जो मैंने लर्न किए वही चलेंगे। सो ऐसे आपको फिंगर को ऐड करना है और आप उसको अगर रीसेट करना चाहो तो भी आप रीसेट कर सकते हो। Thank you.